जब मैं रिशी केश में रहता था, आसरम के पास एक संस्क्रीद बिद्याले था, स्वामी सीवानन जी बिद्याले के प्राचारे का बड़ा समान करते थे, उस काल में केवर वे गरीब बच्चे नी संस्क्रीद सिखते थे, जिनके पास कोई काम नहीं होता था, वे ललके स्वामी जी अनुपस्थित होते तो आसरम की वस्तुमें लेकर भाग जाते थे, अतेवाद जब भी प्राचार महोदे बाहर जाते, स्वामी जी मुझे पाट साला की चोपितारी पर लगा देते थे, मैं अपने पिस्तर पर लेड जाता और तीन वजे सुवर तक जागता र सुवर जाकर सिवानन्द आसरम चला जाता था, मुझे यह पता भी नहीं रहता था कि विद्यार्थियों ने कौन से मंत्र और प्रत्ना का पाट किया है, एक बार पास कहीं किसी आसरे में मैं एक कार्याले में सम्रित हुआ, जिसमें इन ब्रहमचारियों ने संस्क्रीत के अ अंगल चारन कापाट दिया, इन असलोकों को सुनकर मुझे ऐसा लगा कि मैंने इनहें कहीं सुना है, प्रतु मुझे यह याद नहीं आया, कि मैंने कब और कहां इनहें सुना है, मैंने उन्हें पढ़ा या लिखा भी नहीं था, पता नहीं क्यों मुझे बार बार ऐसा लग इसके बाद मैं सुछ्मसरीत की स्रवन्त प्रकिरियत था उसकी छमता वाड़े में गहराई से विचार करता रहा बाद में जब मैंने तंत्र सास्त्र का अधेयन प्रारम किया तब मैंने देखा कि सुच्म सरीत को सिखायत अथा प्रसिछित किया जा सकता है मुझे विश्वास हो गया कि जीस तरह जागरित ब्यक्ती को सिखाया जा सकता है उसी तरह सुचों सरीद को भी निद्रा वस्था में सिखाया जा सकता है उस समय बाद जब मैंने मुंगेर नगर में रहने लगा तो किसी ब्यक्ती ने मुझे एक टेप रिकॉरडर दिया उसकी सहायता से मैं योग निद्रा के प्रयोग एक ऐसे लड़के पर करने लगा जो पहैसे के तरस होता था वो निद्रा में इस कदर बेहोस रहता था कि यदि उसे एक कमरे से उठा कर दूसरे कमरे में डाल दिया जाए तो भी उसे कुछ पता नहीं चलता जैसे ही वह सोता मैं उसके पास गीता तथा फुरानों के असलोकों का पाट करता अंग्रेजी में समभासन करता उसके साथ मेरे प्रयोग पांच मार तक चलते रहे उस बालक का नाम स्वामी निरंजन है वह कभी किसी ए स्कूल कॉलेज में नहीं पढ़ा आज वह अंग्रेजी में धारा परवाफ परवचन देता है यदि आप उसे सुने तो अनुहोग करेंगे कि योग निंद्रा में सिखाई गई बातों का मन पर कितना अस्थाई परवाव करता है यहां मैं सिख्षा वस्था अत्वास सिख्षन की विद्यों को अलोचना नहीं कर रहा हो मेरा तात पर आपको यह समझाना है कि योग निंद्रा में जब बेक्ती सुप्त सद्रीज लगता है तो उसका सुच में सरी जगा रहता है यह सुच में सरी आदेशों और संस्कारों के प्रति आश्चारे जनक रूप से ग्रहन सील होता है मनुब्य ग्यानिक के अनुसार के अपने अध्यान के दोरा मुझे मालूम हुआ कि सोच सेनेवी से सभी की कमोवेस इसी तकनीक का प्रयों करते हैं वे बार बार कुछ निश्चित बातों को दुहरा कर युद्ध है कि कवे सफेद होते हैं अथवा गधो के सिंग होते हैं जागरी तवस्था में कोई इन बातों को स्विकार नहीं कर सकता परन्तु यदि सुच में सरीर के समक्ष इन बातों को बार बार कहे तो कोई ही मीनमेक निकालने निकाले बिना वह इने स्विकार कर लेगा बाद में पुन फेदी आप इनहें बोलेंगे तो जागरी तवस्था में भीव है इस पर कोई अपती नहीं करेगा संसार में मस्तिस की धुलाई की जितनी भी टकनीक है वे सब योग निद्रा के सिधानतों पर अधारित हैं जब मैंने योग निद्रा के सिधानत को देवहार में उतारा तो मैं इसी दनी सकर्ष पर पहुचा कि योग निद्रा के प्रयोगों से असंख पिड़ी जनों का बड़ा उधार हो सकता है कलपना कीजिए एक बच्चा रोज रात्री में बिश्टर पर पेसाब कर देता है रात्री में उसके सुने के दो-तीन मिनिट के भीतर ही उसे उठा कर पिठा दिया जाए और जगा करकर यह सुनो रात्री में जब भी तुम्हें पेसाब लगे बात्रूम में जाकर करना कुछी दिनों में आपको यह देखकर आश्चा रहोगा की बच्चे में बड़ा परिवर्तन आ गया है तथा आपकी समस्य हल हो गई है एक परिवार की महिला अपने पती की मदपान की आदत से बहुत परिसान थी मैंने उससे कहा कि अपने पती से भूल कर भी मदपान की आदत छोड़ने का आगरह न करें वह स्वेम बजार जाकर उसके लिए मदिना खरे दे और यदि वह आगरह करे तो स्वेम भी मदपान के उसका साथ दे मेरी बात सुनकर वह भोचकी रह गई उसे डर लगा कि कहीं मैं उसे पतन के गर्त में तो नहीं ढखिल रहा हूँ परन्तु उसके उमीद के साथ मेरी आग्या का पालन किया कि कभी सन्यासियों के सब्ध ही जादू का काम करते हैं कुछ दिनों के बाद मैंने उसे अपने पती को योगनीद्रा कराने की सलाह दी वह योगनीद्रा में उसे कुछ अच्छी बाते बताने तथा सलाह देने लगे हाला कि उसके पती ने इन बातों को पसंद नहीं किया कि तूने सिविकार अवसे कर लिया परन्तु योग निद्रा का अभ्यास बंद कर दिया, तंत्र में एक मंत्र दुहराय जाता है, करतल कर प्रिष्ठायाम नम, अनुष्ठायाम नम आदी इस मंत्र का उदेश प्रसिक्षन को चंसालित करने के करके उसे सरीर के पीशेस अंगों पर ले जाना है, इससे अचेतन मन की जागरित होता है, जब हमारा चेतन मन निद्रा वस्था में होता है, तब अधिक से अधिक जागरित रहता है, उसमय वह बड़ा ग्रहन सील होता है, यदि आप कोई संकल्प ले, तो वह हवा से पुरा होता है, यदि अभ्यास बड़ा महाल है और धितर गुड है, आप दूसरों का आहित करने के लिए संकल्ब करेंगे तो इसका प्रभाव आप पर ही पड़ेगा और निश्चीत जानिए कि यह दूसरों के पिक्षा आपकी अधिक खाने करेगा अतेवब भूल कर वियोग निद्रा का परयोग सुद्र कारियों के लिए न करें जब मुझे म और मन गहन भी श्राम पाते हैं अनेक तनाव दूर हो जाते हैं तथा उनकी चेतन और शुचम सरीर उर्जा से अवेसित हो जाते हैं यही उर्जा उन्हें पिमारियों को पराहित करने की सकती और समर्थ प्रांध करती है किरदय घाथ, कैंसर और अनेक मांसिक व्याधियों के योग मिंद्रा के ब्यापक सफल परियों किये जा रहे हैं इनके उत्सा वर्धक परिनाम मिले हैं मैंने योग मिंद्रा के अभ्यास को इतना सूगम बना दिया है कि भविश्य में कोई भी बेक्ती इसके द्वारा आपने सरीर, मांसिक सरीर, भावनात्मत, समाजिक और परिवारिक तनाओं से निश्चित ही छुटकारा पासकता है क्या समझ नहीं है